आइफोन 11 लेना चाहिए है आइफोन 11 लेना चाहिए आइफोन 11 हो चुगा अब लेटरली बहुत साल हो ना और इस ताइम कंसिडर करना चाहिए नहीं चाहिए क्या है उसका करेंट स्टेटस वह मैं आपको आज इस वीडियो के इंदर बताने वाला हूँ चैनल पर अगर नए तो कर लेना सब्सक्राइब क्योंकि मैं करता हूँ सीधी बात नो बकवास और फिर स्टार्ट करते हैं अपकी वीडियो और इंस्टाग्राम को ज़रूर फॉलो करना क्योंकि सेल्स जावाती है न मैं बहुत सारी डील जालता रहता हूं तो आपका डेफि 16 also it is performing quite decent io 16 जैसी launch हुआ था उसके बाद बैटरी इशूस अब कुछ मलब लिटरली हर फोन में है थे 11 ने लो 12 ने लो 13 ने लो in fact 14 में भी काफी डिकती थी बटनाव the 16.1.1 जो वर्जन रिलीस वह उसके बाद काफी चीज़े इंप्रूब हो चुकी है और मैंने देखा है कि इतने जादा इशूस यहां देखने को नहीं मिल रहे है ना कि हीटिंग इशूस ना बैटरी डेरेज के इशूस और यह सेम चीज़ टू होती है आईपोन 11 के अंदर विच इस वेरी वेरी कमेंडेबल कि भाई उस सपोर्ट के बाद इस ताइम पर वो फोन काफी ठीक ठाक चल रहा है बट मैं आपको कुछ important points mention करना चाहूंगा कि 11 का इसा में camera थोड़ा slowly market को देखते वए थोड़ा कम हो चुगा है definitely not a very bad camera at the price तो मैं आपको यह recommend करूंगा 11 लेना चाहते हो आप सोच लो but use market से उठाना use market में as low as आपको 25-26 तक मिल सकता है which is a very decent deal I would say और इसके comparison में android phones उतने super इस time नहीं है big billion day sale में मैंने definitely मना गया था इस time पर ऐसे खरीलने में क्यों उस time पर आपको कई phone मिल रहे थे मतलब s21 FE मिल रहा था और बाकी काफी सारे जो realme gg2 pro मिल रहा था इस price point में जो खेल रहे थे phone तो वो better हो जाते है android market के बट अगर आपको iphone में entry लेनी है तो 11 is still not bad but go on the used market front ताकि आप एक साल use भी कर लोगे तो आपको नुकसान नहीं होगा यही एक बहुत बड़ा फायदा होता है अगर आप used market वाला phone लेते हो आपल में specifically तो आपने जितने का खरीदा ना almost अगर मैं आज 25,000 का iPhone 11 बेच रहे हो और मेरा एक साल और पुनाना हो ज सब्सक्राइब तो इको सिस्टम आपका create हो जाएगा Apple Watch है आपका Airpods है या फिर Mac है तो आपका definitely आपको फायदा मिलेगा और एक trial basis पर अगर आप यूश कोना चाहिए तो आप ले सकते हैं camera wise बहुत super high expectation मत रखना just like major majority हमारे जो यह वाले iPhone है नए वाले iPhone से उस लेवल का लेना चाहते हैं आप ले सकते हैं processor wise power wise day to day usage wise आपको ज्यादा issue यहां देखने को नहीं मिल रहा है इस time पे भी काफी decent चल रहा है जो मेरे दोस्त का iPhone 11 है और मैं personally बोलूँगा अगर आपको consider करना है आप करो अगेर price point को बहुत ध्यान में रखना use market में भी 25,000 अगर आप पे कर रहे हो then it is not very very worth it go for 12 mini instead 12 ताकि आपका एक बढ़िया phone रहा है क्योंकि design wise भी अगर आप देखो ना पुराना हो चुका है बट कई लोगों को design अभी भी अच्छा लगता है relevant लगता है then that is not a problem आपके ओपर depend करता है वह वाली बात है but in terms of जो मेरा बात है जो अंदर का समान क आपको यहां बता सकता हूं वह काफी ठीक चलता है सिर्फ camera हो थोड़ा सा अगर आप very high priority नहीं दे तो मिल्या camera भी खराब नहीं है but definitely वह लेवल नहीं रहा क्योंकि आप्टिमाइज हो गई नई updates के बाद भी कुछ ना कुछ हो जाता है तो वह चीज़ें ध्यान में रखते बाइ